हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस सैनिक समाचार चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे सभी पूर्व सैनिकों के लिए बेसिकली दोस्तों जो P C D A five sixty eight का जो एरियर मिला है उसके बारे में बात करेंगे। और हम बात करेंगे दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट जहाँ पे OROP2 की जो है चौथी किश्त जो है मिलना शुरू हो गई है। और दोस्तों उसमें जो इम्पोर्टेंट बात ध्यान रखनी है उसके बारे में बात करेंगे। दोस्तों हम बात करेंगे जो अभी one rank one pension three की जो है टेबल जारी किया गया है और one rank one pension three जो है टेबल विथ एमएसपी और विदाउट एमएसपी कितना होगा उसके बारे में बात करेंगे। इसके अलावा दोस्तों हम बात करेंगे जो ई सी एच एस बेनिफिशरीज़ हैं उनके लिए एक बहुत स्ट्रिक्ट ऑर्डर जारी किया गया है और अब जो है ई सी एच एस जो है काफ़ी ज़्यादा स्क्रूटनी कर रहे हैं, जिससे कि जो एलिजिबल लोग हैं उन्हीं को इसका जो है बेनिफिट मिले। दोस्तों बात करेंगे ई सी एच एस का जो लेटेस्ट ऑर्डर आया है सभी पूर्व सैनिकों के लिए और केंद्रीय कर्मचारियों के लिए उसके बारे में। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं आज के इस इम्पॉर्टेंट अपडेट के बारे में। दोस्तों अगर चैनल पर आप पहली बार हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाले हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। दोस्तों ई सी एच एस जो कि आपको हेल्थ सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं और ई सी एच एस की पूरी कोशिश रहती है कि जितने भी पॉलीक्लिनिक जो कि ई सी एच एस से अटैच्ड हैं, ई सी एच एस अप्रूव्ड हैं, वो सब के सब जो है प्रॉपरली इलाज करें और पेशेंट को कोई भी दिक्कत ना हो, जहाँ तक वो कैशलेस हो और अगर क्लेम भी करना है तो उसके भी प्रोसेस बनाए गए हैं। लेकिन दोस्तों दिक्कत कहाँ पे आ रही है? दिक्कत आ रही है जहाँ पे ई सी एच एस की जो फैसिलिटीज़ है जिसका मिसयूज़ किया जा रहा है। दोस्तों कई सारे ऐसे केसेस आए हैं जहाँ पे कई डिपेंडेंट्स के बाद दो दो जो है इंश्योरेंस है, हेल्थ इंश्योरेंस है और उसकी वजह से दोस्तों जो है ई सी एच एस में जो है उसका मिसयूज़ हो रहा है। तो या डिपेंडेंट्स हैं जो कि पहले डिपेंडेंट थे, अब वो जो है 25 इयर्स की एज क्रॉस कर चुके हैं, या डॉटर्स हैं जिनकी मैरिज हो चुकी है। तो दोस्तों जहाँ पे भी एलिजिबिलिटी की प्रॉब्लम आ रही है वहाँ पे लोग जो है, जो लोग नहीं भी एलिजिबल है डिपेंडेंट्स, वो लोग जो है ई सी एच एस की फैसिलिटीज़ को ले रहे हैं। तो दोस्तों उसी को देखते हुए अभी नया नियम निकाला गया है जहाँ पे स्ट्रिक्ट आदेश दिए गए हैं कि जो ई सी एच एस की फैसिलिटीज़ हैं वो जो कि एलिजिबल हैं वहीं इसका यूज़ करें।
और अगर कोई जो है मिसयूज़ कर रहा है तो उनके खिलाफ जो है एक्शन लिया जाएगा। बात करते हैं दोस्तों MACP को लेकर। MACP को लेकर दोस्तों आजकल बहुत ज़्यादा जागरूकता चल रही है। MACP जो आठ साल, सोलह साल, चौबीस साल, तो दोस्तों जहाँ पे एक ही रैंक पे आप आठ साल बिताते हैं, आपका प्रमोशन नहीं होता, तो दोस्तों आपको जो है MACP का जो है लाभ मिलना शुरू हो जाता है। अगर आप सिपाही में आठ साल पूरे कर लेते हैं तो आपको जो है नायक का, और सिपाही में ही अगर आप सोलह साल पूरा कर लेते हैं तो आपको हवलदार का जो है, जो पे स्केल है, जो बेनिफिट है वो मिलना शुरू हो जाता है। तो दोस्तों उसी को देखते हुए दोस्तों कई लोगों को जो है MACP का जो है एरियर अभी तक नहीं मिला है, कई फैमिली पेंशनर्स को नहीं मिला है MACP का एरियर। और फैमिली पेंशनर्स की बात करते हैं जहाँ पे जो मेन पेंशनर्स हैं उनको नहीं पता था कि वो MACP के लिए एलिजिबल हैं कि नहीं है, तो उसकी वजह से दोस्तों उनको नहीं मिला। लेकिन जैसा कि मैंने आपको बताया कि अब MACP का मुद्दा जो है आज की डेट में जो है सब PPO जो है आप ऑनलाइन डाउनलोड कर सकते हैं, PPO में आप चेक कर सकते हैं कि आपका जो रैंक है वो क्या है और किस रैंक पे आपने जो है रिटायर किया है और आपको जो पेंशन या जो आपको सैलरी मिल रही थी वो किस बैंड की मिल रही थी। उस हिसाब से आप ये देख सकते हैं कि आप एलिजिबल है कि नहीं है। और दोस्तों हम इसलिए बता रहे हैं क्योंकि MACP का जो बेनिफिट है वो कई लोगों को मिला है और जब से जो है CP ग्राम में जो है इसके खिलाफ कंप्लेंट और ग्रीवेंसेस डाले गए हैं, क्योंकि अब आपके पास प्रूफ है, आप अपना PPO खोल के देख सकते हैं कि आप एलिजिबल हैं और दूसरा आप ये भी चेक कर सकते हैं कि आपको MACP का एरियर मिला है कि नहीं। बात करते हैं दोस्तों तीसरे अपडेट की। जैसा कि दोस्तों हमने पहले ही बात किया था, वन रैंक वन पेंशन का जो है चौथी किश्त अकाउंट में क्रेडिट होना शुरू हो गई है। कई लोगों के दोस्तों पहले भी क्रेडिट हुई थी और इसका रीज़न ये है कि फरवरी तक बोला गया था कि आपका जो है वन रैंक वन पेंशन की जो है चौथी किश्त आपके अकाउंट में आएगी। तो इसी वजह से दोस्तों ये जनवरी में ही आनी शुरू हो गई है, जिससे कि किसी का भी जो है फरवरी के बाद जो है आपका जो है वेट ना करना पड़े या किसी का भी जो है जो चौथी किश्त है वो डिले ना हो। दोस्तों इस बात को ध्यान रखा जा रहा है। तो इसी को देखते हुए दोस्तों अभी कई लोगों के मैसेज आए और वैसे भी जो है वन रैंक वन पेंशन की जो है चौथी किश्त आपके अकाउंट में क्रेडिट हो चुकी है। अब दोस्तों इसमें इंपॉर्टेंट बात यह है कि आपको चारों किश्त आ चुकी है, आपको सिर्फ ये देखना है कि आपको मिलना कितना था और आपको मिला कितना है। वैसे तो ऐसा कोई इशू आना नहीं चाहिए, लेकिन जस्ट लाइक हम लोग बात कर रहे हैं जैसे MACP का जो है एरियर मिलना चाहिए था नहीं मिला, कई लोगों को OROP2 का भी दूसरी किश्त भी नहीं मिली है, तो कहीं आपके साथ कोई ऐसा कोई टेक्निकल ग्लिच ना हुआ हो, तो उसको दोस्तों ज़रूर आप जो है जो टेबल सेवन है OROP का, उससे ज़रूर एक बार मैच कर लें कि आपको जो है कितना मिल चुका है, क्योंकि अब आपका चार चारों किश्त है, आप चारों अपना जो है पेंशन स्लिप डाउनलोड कर सकते हैं, जिसमें कि आपको जो है OROP2 की चारों किश्त मिली है और उसमें आप देख सकते हैं कि आपको कितना मिला है और आपको कितना मिलना चाहिए था। अगर दोस्तों कहीं पे भी डिफरेंस आता है तो वो हंड्रेड परसेंट श्योर है कि आपको मिलेगा, लेकिन आपको जो है ये मेक श्योर करना है कि आपका जो डिफरेंस है वो एक्चुअल है, क्योंकि आपके पास दोनों फैक्ट्स हैं, कितना मिलना चाहिए कितना मिला, ये दोनों आपके पास है। तो जो भी डिफरेंस है उसके लिए फिर वही दोस्तों आप अपना ग्रीवेंस ऐड कर सकते हैं और उस ग्रीवेंस के बाद से जो है आपको इसका बेनिफिट मिलना शुरू हो जाएगा। या जो भी कुछ दिन लगते हैं, अभी आप देख ही रहे हैं कि इसके लिए आपको जो है CPPC में जो है बहुत एक्टिव है और अगर कुछ ऐसा केसेस आते भी हैं तो CPPC जो है फ़ौरन आपके जो है जो इश्यूज़ हैं उनको रिज़ॉल्व कर रहे हैं। दोस्तों हम बात करते हैं नेक्स्ट अपडेट की जो है इस महीने दो दोस्तों जनवरी पाँच तक जो है जो स्कॉलरशिप स्कीम थी वो जो है उसकी डेट एक्सटेंड की गई थी, तो कई लोगों ने दोस्तों उसको जो है फिल कर दिया था। अब दोस्तों जब तक आपका उसका अप्रूवल नहीं आता तब तक आपको वेट करना है और तब तक आपको चेक करते रहना है कि उनकी तरफ से कोई डॉक्यूमेंट तो नहीं मांगा जा रहा, क्योंकि ये अगर चिल्ड्रन चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस से रिलेटेड है तो उस केस में कई जगह पे जो है अगर आपका डॉक्यूमेंट पूरा नहीं है तो वो आपको अप्रूव नहीं होता। तो दोस्तों उसके लिए इम्पोर्टेंट ये है कि आप इसको रेगुलर चेक करें कि पहली बात तो है जितने डॉक्यूमेंट तो आपने अटैच करके भेज दिए हैं, अगर उसमें कोई डॉक्यूमेंट्स में कोई कमी है तो आप जो है वेल इन टाइम आप इसको जो है दोबारा अपलोड करें, जब तक कि आपको कंफर्मेशन नहीं आता कि आपका जो भी डॉक्यूमेंटेशन प्रोसेस है वो कंप्लीट हो गया है और वहाँ से अप्रूव हो जाएगा। क्योंकि दोस्तों एक बार अप्रूवल होने के बाद ही जो है आपको इसका बेनिफिट मिलेगा। और हमने पहले ही बात किया था कि इसका एक्सटेंशन मिला था डेट्स का, क्योंकि ये काफ़ी अच्छी स्कीम है और इसको काफ़ी आपका बेनिफिट मिलने वाला है, जिसमें कि आपको छत्तीस हज़ार से लेकर जो है लड़कियों के लिए छत्तीस हज़ार और लड़कों के लिए जो है तीस हज़ार रुपये, मतलब एक साल में आपको सिक्सटी सिक्स थाउजेंड सिर्फ आपको अप्लाई करने पे मिलता है। तो दोस्तों इसलिए ज़रूरी है कि आपका जो भी डॉक्यूमेंटेशन प्रोसेस है वो प्रॉपर होना चाहिए और वो आपको जो है ध्यान से ज़रूर देख लें। तो दोस्तों ये था आज का इम्पोर्टेंट अपडेट सभी पूर्व सैनिकों के लिए, केंद्रीय कर्मचारियों के लिए। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.